तो एक वातावरण श्वेता 22 जनवरी को था अयोध्या में और एक वातावरण आज 26 जनवरी को है पूरे देश में और इस समय हमारे साथ विशेश महमान जुड रहे हैं इस खास चर्चा में हमारे साथ एर-मार्शल अनिल चोपरा मिराज पाईलेट है फॉर्मर एर ओफसर डिरेक्टर है सेंटर फॉर एर पास्ट टारीज वाइस अड्मिरल शेकर सिना हमारे साथ जुड रहे हैं फॉर्मर फ्लाग ओफसर कमांडिंग इंचीफ वेस्टर नेवल कमांड और जनल राजेश सहाई आप पूर्व परेड कमांडर रह चुके हैं यह जो परेड 26 जनवरी को निकलती है और चीफ अफ स्टाफ डेली एरिया थे और जनल सहाई मेरा पहला प्रश्टर आप ही से है कि इस समय इन फैक्ट रात के दो से तीन बजे तक हम लोग सब विजय चौक पर इकठे होते हैं दिल्ली की ठंड में बिलकुर ठंड नहीं लगती आप यनिफॉर्म में हैं शर्ट में हैं परन्तु जजबा इतना होता है अपने गंतंत्र का अपने भारत माता का कि ठंड की तो कोई बात ही नहीं और इस समय सारे लोग सारे जवान ऑफिसर्स और जहांकिया सब त्यार होते हैं कि अब गंतंत्र दिवस्टार्ट हो और हम उस कर्तव पत पे अपना जंडा लहरा हैं और देखने पे रहनता है कि वहां पर क्या महौल है क्या हर्ष है क्या हुलास है भारत म कि जय के जो जयकारे लगते हैं इस समय इस बात इस बार की जो परेड है ए माशल चोपड़ा उसमें हम यह भी देखेंगे कि जो रफाल लड़ा को विमान है न केवल भारते वायू से ना बलकि फ्रांस की वायू से ना इसी कर्तव पत के उपर उड़ाएगी वो रफाल भारत और नारीश शक्ती का प्रदर्शन है और उसमें जो इस बार जो फ्रेंच एफोस भी हमारे साथ जॉइन कर रही है सबसे पहली फार्मेशन जो मेन फ्लाइपास होगा उसके अंदर दो रफाल और एक एमार्टी टी ए ठी ठी जिरो एक राफ्ट फ्रेंच एफोस का प मेंबर्स हैं और नारीश शक्ती में मैं बताना चाहता हूं कि 80% of all people participating इस परेड के अंदर वो विमन होगी और अगनी वीर्स के एक टोली होगी 144 अगनी वीर्स विमन अगनी वीर्स की एक टोली होगी और कई जो ग्रुप्स आएंगे परेड पे नारी नारीया ही उनको लाज्ज फ्लाई पास्ते मिक्स फ्लाई पास्ते अरमी नेभी एफ आस और फ्रेंच एर्फ एफ में पाडिसेट करेंगी एल्सै wrath पहली बार इस फ्लाई पास्त में ओडेगा इसलिए बहुत ही इन्टरस्टिंग फ्लाई पास्त होने वाला